आखिर क्या है कोहली कुम्बले के विवात की इंसाइट स्टोरी अनिल कुम्बले को इस्तीफा देने के लिए मजबूर क्यों होना पड़ा अनिल कुम्बले ने आखिरका टीम इंडिया के कोच पत से इस्तीफा दे दिया है लेकिन इसी के साथ कई सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि आखिर वो कौन सी वज़े थी जिनके चलते कोच का कप्तान और टीम के कुछ खिलाडियों से विवाद कुआ तो आई ये जानते हैं आखिर वो कौन से पांच अहम कारण थे जो कोच कप्तान और खिलाडियों के बीच के विवाद के केंदर बने थे कारण नमबर एक पेशेवर अंदाज दरसल कुम्बले चाहते थे कि वो भले ही टीम के पूर खिलाडी रही हैं लेकिन वो एक कोच के तौर पर एपोइंट हुए थे जिसे वो पेशेवर धंग से निभाने की कोशिश भी कर रहे थे लेकिन खिलाडियों को उनका ये तरीका रास नहीं आ रहा था कारण नमबर दो प्रतिबधता कुम्बले ने अपने नियमों में प्रतिबधता को काफी तवजब दी थी कुम्बले हमेशा चाहते थे कि जो खिलाडी जिस काम के लिए टीम में है वो उसे लेकर प्रतिबध रहे और अपना 100% देने की कोशिश करे कारण नमबर 3 स्किल्स बतौर कोच अनियल कुम्बले ने अपने कारेकाल के दोरान स्किल्स पर काफी जोड दिया था कुम्बले ने सभी खिलाडियों से दो टू कह दिया था कि Аगर कोई भी खिलाडी चोच या किसी अन्यकारन से चीम से बाहर जाएगा तो उसे पहले खुद को पिटनेस और फॉर्म में साबित करना होगा कारण नमबर चार इमानदारी अपने करियर के दौरान अनिल कुमले टीम के सबसे लॉयल खिलाडियों में से एक माने जाते थे शायद कोच के तौर पर भी खिलाडियों से उन्हें यही अपेक्षा थी कुमले ने अपने कारेकाल में अगर किसी चीज़ पर सबसे ज्यादा ध्यान दिया तो वो था अनुशासन वो चाहते थे कि खिलाडी खेल पर ध्यान दे इधर उधर की बातों पर नहीं विदेशी दोरों पर परिवारों के साथ जाना, घूमना, शौपिंग करना कुमले को पसंद नहीं था तो ये थे अनिल कुमले के वो पाँच कड़े नियम जिसे एक बहतर टीम बनाने के लिए वो ज़रूरी मात दे थे लेकिन उनका ये तरीका कप्तान और खिलारियों को रास नहीं आया और वो उनके खिलाफ लाम बंद हो गए जिसके बाद कुमले को अपने पस से इस्तीफा देने के लिए मजबूर होना पड़ा इंडिया नियूज वारिल की रिपोर्ट